दोस्तों, अगर आपके पास भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का नया एटीएम कार्ड है तो इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि उस नए एटीएम कार्ड का आप पिन जनरेट कैसे करेंगे, यानी दोस्तों आप उस नए एटीएम कार्ड का पिन कैसे बनाएंगे। दोस्तों, मैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम मशीन में चल के और वहां पे आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं कि आप नए एटीएम कार्ड का पिन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर दोस्तों आपके पास भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का नया एटीएम कार्ड है तो। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप देख सकें। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बिपिन और आप देख रहे हैं Technical Bipin. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एटीएम मशीन में जाने से पहले आपको तीन चीज़ साथ में लेके जाना होगा। सबसे पहले दोस्तों, आपके पास जो भी एटीएम कार्ड होगा उस एटीएम कार्ड को आप लेके जाइएगा। दूसरा दोस्तों, आपके अकाउंट से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल को आप साथ में लेके जाइएगा, क्योंकि दोस्तों उस पर एक ओटीपी आता है। इसके बाद दोस्तों, पिन बनाते समय में आपसे सीआईएफ नंबर मांगा जाता है या फिर कस्टमर आईडी भी मांगा जाता है। तो सीआईएफ नंबर आपके पासबुक पे मिल जाएगा, तो आप अपना पासबुक के भी साथ में लेके जाइएगा। अगर दोस्तों आपके पासबुक पे सीआईएफ नंबर नहीं लिखा होगा तो आप अपने ब्रांच से संपर्क कीजिएगा, वहां से आपको सीआईएफ नंबर मिल जाएगा। तो नए एटीएम कार्ड का पिन बनाते समय में आपको ये तीन चीज़ का जरूरत होगा। चलिए मैं अब आपको बताता हूं कि नए एटीएम कार्ड का पिन कैसे बनाया जाता है। तो एटीएम कार्ड का पिन बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के कोई भी एटीएम मशीन में चले जाएंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अपना कार्ड को इंसर्ट कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ कार्ड को इंसर्ट कर देंगे, आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, रुपे डेबिट टू और यहाँ पे रुपे डेबिट वन। तो आप यहाँ पे रुपे डेबिट वन पे भी क्लिक कर सकते हैं और रुपे डेबिट टू पे भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे, इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा, तो आप यहाँ अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। आप यहाँ इंग्लिश पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप यहाँ सिंपली ग्रीन पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप वहाँ पे क्लिक कर देंगे, इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आप यहाँ पे ओटीपी जनरेशन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों बोला जा रहा है please enter your register mobile number. आपके अकाउंट से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा वो नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना कस्टमर आईडी या फिर सीआईएफ नंबर डालना होगा। तो दोस्तों आपके पासबुक पे आपका सीआईएफ नंबर लिखा होगा, तो वो सीआईएफ नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप कुछ सेकंड तक वेट करना होगा, जो कि दोस्तों आप यहाँ पे देखते हैं your transaction is being process, आप यहाँ वेट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है और उस ओटीपी के माध्यम से आप अपना पिन जनरेट करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा कि ये ओटीपी आपका 24 घंटे के लिए वैलिड है। आप 24 घंटे के अंदर कभी भी आप अपने नए एटीएम कार्ड का पिन बना सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों आप उस एटीएम कार्ड को अपने एटीएम मशीन से बाहर निकाल लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आप अपने एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन में फिर से इंसर्ट कर दीजिएगा।
जैसे ही दोस्तों आप वहाँ इंसर्ट कर देंगे, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जो कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पे सेट पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप वहाँ पे क्लिक कर देंगे, इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों पूछा गया है आपसे कि क्या आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आया है। अगर दोस्तों आया है तो आप यहाँ कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप वहाँ कंफर्म पे क्लिक कर देंगे, इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर जो भी ओटीपी आया होगा उस ओटीपी को आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप वहाँ कंफर्म पे क्लिक कर देंगे, आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा please wait your transaction is being process. आप यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट कर लेंगे। प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जो कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुल। यहाँ पे आपका ओटीपी वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद तो आप यहाँ कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है please enter your new PIN. आप यहाँ पे फोर डिजिट का आप अपने एटीएम के पिन बना लीजिएगा। जो भी आप अपने एटीएम कार्ड के साथ पिन रखना चाहते हैं आप यहाँ पे अपना फोर डिजिट का पिन बना लीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे फोर डिजिट का पिन डाल देंगे, इसके बाद तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। Please re enter your new PIN. आप यहाँ पे फिर से वही पिन को डाल दीजिएगा जो आप पहले डाले थे। पिन डाल देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा please wait your transaction is being process. आप यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट कर लेंगे। प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा thank you your debit card PIN was set successfully. यानी दोस्तों आपका यहाँ पे पिन बन चुका है। जो भी आप अपना फोर डिजिट का पिन डाले थे उस पिन को आप हमेशा याद रखिएगा। जब भी आप अपने एटीएम कार्ड से ट्रांजेक्शन करेंगे या फिर बैलेंस इंक्वायरी करेंगे या फिर मिनी स्टेटमेंट देखेंगे तो वो पिन आपसे मांगा जाएगा, तो आप उस पिन को हमेशा याद रखिएगा जो भी आप फोर डिजिट का पिन डाले थे। सो दोस्तों आप इस तरह से बहुत ही आसानी से सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का नया एटीएम कार्ड का पिन बना सकते हैं। सो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। सो इसके बाद भी दोस्तों आप लोग का मन में किसी भी तरह का सवाल हो तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।